हाव टू इट अज मैं दे बारे गाल करांगी क्योंकि मेडिटेशन ली जा जिन्दगी नू शांती च जीवन दे ली खाने दा बड़ा महत्ता वे मैं अपनी गाल कर दिया कि जुना दिना दे विच मेरा मेडिटेशन दे विच देल नहीं लगदा हर वार छक्का होवे एवी जरूरी नहीं है ना कई वार बंदा पहली बॉलते ही आउट हो जन्द है सो हर वार जो तुसी मेडिटेशन करते हो तो अड़त त्यान लगे या तुसी बिल्कुल विचार रही शुन्य हो जाओ यह जरूरी नहीं है सो ओदेली जदो जदो तो अनू रेस्टलेसनेस लग द अला तो सिखियाने ते मिन्नु ए बड़ी ब्लेसिंग रही है कि मैं चंगे मास्टर्स चंगे टीचर्स थी अंडर काम कीता है ते मैं जदो बहुत रेस्टलेस हो जानी है दो चार दिन मेंनो अडिटेशन नहीं ठीक तरह हो ती ते मैं पुछनी है कि की प्रॉबलम होगी कि क्योंकि मैंनो डार लाग दा कि इननी मेनत नाल तुसी उपपर जांदे हो जो तुसी ओ अनांदले है लें दे फिर तो अनांद नहीं मिलता ते तुसी तु अनुए बलो ता फिर जमीन ते आगे फिर दुबारा तो मेनत करनी पेंदी है ते मिन्नों सब तो पहली गाल अनुए पहली तो मिन्हों यह समझ आनी शुरू होगी कि नहीं खाना वह इसकर के पूछते ने कि खाने दे उत्ते तो अड़े जीवन दी बहुत सारी चीजा जडियाने उन्यरबरने वेजटेरियन कहना है नॉन वेजटेरियन कहना है सात्विक खाना है जंक फूड खाना ह इसी पर तो अनुए जरूर देखना चाहिए कि तो अड़ी बॉडी लिखी जरूरी तो अड़ी बॉडी उसनों खान तो बाद कि हो जाए रेक्ट कर दिये उन्हों कि तुसी अपने बॉडी नुजदो श्रीर नुजदो सुनना शुरू कर दें दें जिसना कुछ लोग ने उ तो अड़ी जिन्दीकी था बेहाध संबान्दे और इंसान एद्धा खानदा रहन दानुप पता ही नहीं लगदा स्वेरे उड़ दें आसी खानने या दोपैरी ओड़ दें फिर खानने या रात नू फिर खानने या ए ओ जमाना सी जदो नुख जड़ा सी इंसान सी ओ समा बदलिया चीजा देनाल साड़ी शरीर देविच चीजा नू बहुत ही ज़दा जरूरत नी रही हार्ड वर्क नी है मेंटल वर्क है तो उसी कंप्यूटर दी जॉब्स बहुत ही आने या मेंटली काम जयादा है बट फिजिकली जड़े लेबर कार देने उनना नू कदी जरूरी हुनदा कि उननी मेनत कीती जाए तो कट तो कट अन खाना चाहिए तुसी वेखोगे कि अगर तुसी ती दिन थोड़ा अनाज ते दाला कटा दिन देव अपने दिन चरया देविच अपने खाने देविच तो अड़ी बॉडी तो अनुएदा लगेगी जिदा हवा बाच उड़ रही है अगर तुसी कोई वी पाठ पूजा कोई रिचूल कर देव कोई मेडिटेशन कर देव तो एक मिनट तो पहला दिल लग जाना है और यह अगर रात नूँ तुसी पारपेट खाना खादा है तो बहुत ज़ादा तो अनुट टिकन ही तो अड़ी रात न है कि मैं पानी लेके गरम पानी ओ पीनिया अद्दा लीटर या जिन्नी मेरी बाडी नू मैं बहुत तक कानी कर दिया अपने श्रीर नल सो मेरी चोईस हुन दिये कि मैं स्वेरे स्वेरे पानी देविच जवायन सौंफ जड़ी ओ बॉयल कर लमा थोड़ा अध्रक बॉयल कर पानी नू काड़े नू उबलंद वो और ओपीना चाहिए उधिनल की दा कि तोड़ी चिन्नी टॉक्सिंस हुन देने जिन्नी एयर हुन दिये उन निकल जान दिये और जड़ सड़ा पेट फुल्यास हनू मैसोस हुन दै ब्लोटिंग लग दिये ओ काफी हाथ तक अंदर हो जान दिये दूसरा कम की करना चाहिए है कि ब्रेक देनी चाहिए खानेच कि जद तुसी सुरे पानी पीता अद्दा केंटा बाद उस तो कुछ नी खाना नी ते लोको उस तो बाद नाली चाह पी लें देने चाह पियो क्यों किसा नू आदते पट कोशिश करो कि नू काट बालो वाइल काट करो ता उचाह तो अडेली फिर भी बहुत ठीक रहेगी ब्रेक फास्ट हो सके वैसे क्या जान दे कि ब्रेक फास्ट रिच करना चाहिए है पर मैं थोड़ा जाए उल्ट कर दी है पर मिनुए दे बहुत वदिया अपनी बॉड़ी नू में सूस होंदा है क यानि के एक दो वजे सादी बॉड़ी बड़ी एक्टिव उन्दी हो दो मैं अपने सब तो बिगेस्ट मील जड़ा ओदो लेनी है यानि के एक दो वजे मैं दाल, सबजी वैसे तो मेरी होंदी की सबजी खा दी जावे सिंपल रोटी जड़ी है मैं रोटी दे विच अलसी जड़ी अलसी नूँ पीस के मिक्स करके ओखानी है जो देनल की अलसी नल बहुत सारे वाइटामीन स्वी तो अड़ी बॉड़ी दे वेचान देने और जड़े बंदे वेचेटरियन ने उन्हान बहुत सारी नीट्स भी पूरियां हो जान दियाने तो मेरा पहला मील हुंद कि साथ साधे साथ वजे जिवे सूरे डूबद है अगर तुसी पुराने जमाने वाली है चीजा सन पर असी नवे मॉडरनाइजेशन दे चक्कर देवेच बढ़ियां सारी चीजा अपुला आती है पर अगर तुसी करोगे तो तुसी देखना कि तो अनू हाफते दसा देना वेच किना वड़ा असर अपनी बॉड़ी दे उते वेट लॉस थे नाल नाल तो अनू अपनी बॉड़ी जड़ी नी क्लीन महिसूस होएगी कि तो अनू लगेगा कि मेरी बॉड़ी दा पारी नहीं है और तो अड़ी एनर्जी लेवल जड़ा दस गुना वद होजेगा क्य उसी ओस एक्टिवली बॉड़ी दे विच स्टिमुलेट नी कार रहे उनू एक्टिवेट नी कार रहे सो काट खाना खाओगे काट अनाज खाओगे सो ओधी जगह दे तुसी फ्रेश फ्रूट खा सकते शाम नू सैलेड बना लो कोई भी अच्छा जा सैलेड प्याज नाके पालो पीलो नाल साड़ी ओ राकलो नाल तुसी और ओदे नाल तुसी कोई भी दाल सबजी अगर कार च बनिये ओ खाना शुरू कर दो तुस देखो कि कि हॉली हॉली हफ्ता को तो अनू आख लगेगी पट हॉली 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 तो अपनी जंदगी चे अपना बदलाव और एदा असर स्पिर्चुलिजम ते की है यह थे थे थोड़ी बॉडी दे पार्ती मैं काल कीती है जदो तुसी काट खाना खान दे हो थे थे थोड़ी बॉडी अनर्जी बड़ी एक्टिव रहन दी हॉला थार्जिक नहीं हो थी तो अनू पता खाना खान तो बाद सानू नहीं दा जान दी है सो ओ एक्टिव रहेगी ते जो तुसी त्यान लगान दे हो ते जिड़े त्यान हो तो अनू पंदरा भी मिनिट लग देने विचारा नू खाली करके एक जगा ते पॉंच देया उत तो अनू लगगेगा कि पांच साथ-दस मिनट देविच तुसी जाचन वाली वस्ता चाज़ोगे, मेडिटेटिव स्टेट्च जिते थौट्स काट चलनगे, थोड़ा जाथ-थोड़ा ब्रेन जड़ाए, ओधी अनर्जी बिल्कुल साम हो जाएगी, बिल्कुल समतल हो जाएगी और तो अनू अनान दाना शुरू हो जाएगा, स्विछ जा़िक्ति जेटिप्स ने लागदा सीकाा, खिकी मेडिटेशन ते बारे बहुत कला कर दे mittlerweile अक्र बएबात सारे लोग पूछ эту, कि में कीवे करनी है, तो पहली काले कि अपना खाना ठीक करो, उस यस तो बाद में तो को अंदिस आंगे कि फिर बाकिया ठीक करनी आगी अ औरिजनल असल दे विच उसनों ओदे नाल मिला लेना है तो उन्हें अपने आपी तो अनूं मेडिटेटिव कर देना है तुसी आप पर ही उस अनांद वाली अवस्ताच रहना है और फिर तुसी एक डेड़ केंटा नी रहा करोगी जड़ा एक डेड़ केंटा तुसी